हाई एवरीवन, स्वागत है आपके अपने चैनल सरकारी नौकरी में। सोचिए क्या होगा जब आपका सर्टिफिकेट किसी एक डिस्ट्रिक्ट में काउंसलिंग कराने गए, वहाँ पे वैलिड हो और दूसरी जगह आप काउंसलिंग कराने गए, वहाँ इनवैलिड हो जाए। कुछ इसी तरह का वाक्य हुआ है। कुछ ऐसे कैंडिडेट जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ की वैकेंसी में उन्होंने आवेदन किया था, काउंसलिंग करा लिया, लेकिन जब ज्वाइनिंग की बारी आई तब क्या हुआ, जो शामली के बीएसए थे उन्होंने उस डिप्लोमा को अमान्य करार दे दिया। कहा कि यह जो डिप्लोमा है जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी से इन्होंने एलिमेंट्री टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स किया है, जो कि यहाँ पे वैलिड नहीं है, जबकि शामली के अलावा अन्य डिस्ट्रिक्ट में वो वैलिड था। उन अभ्यर्थियों ने ज्वाइनिंग ली थी, लेकिन बस शामली के लिए यह वैलिड नहीं था। इसको लेकर के अभ्यर्थी पंकज भाटिया जो जज साहब थे उनके पास अपनी बात पहुंचाई, अपनी सुनवाई के लिए उन्होंने डेट लिया। फिर जज साहब ने याचिकाकर्ता के बात को सुना और उन्होंने बीएसए को यह आदेश दिया कि इनकी काउंसलिंग जो हुई है इनकी ज्वाइनिंग तत्काल कराई जाए। फिर क्या हुआ, फिर बीएसए साहब कोई बात अच्छा नहीं लगा, उन्होंने कहा कि मैं किसी तरह से नियुक्ति नहीं दूंगा। जम्मू कश्मीर में एनसीटीई के नियम लागू नहीं होते हैं, जिससे चुनौती दी गई है, जबकि याचिका कहना है कि अब जो है जम्मू कश्मीर में भी एनसीटीई के नियम लागू हैं। कोर्ट ने जवाब मांगा तो बीएसए शामली ने हलफनामा दाखिल कर दिया, कहा कि ऐसे डिप्लोमा धारकों की नियुक्ति की जानकारी मुझे है ही नहीं। कोर्ट ने आश्चर्य व्यक्त करते हुए कहा कि एक ही भर्ती में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में नियुक्ति प्रक्रिया भिन्न भिन्न कैसे है भाई? उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिले हैं, हर जगह यह वैलिड है, आपके डिस्ट्रिक्ट में वैलिड क्यों नहीं है? इस पर वह कोई जवाब नहीं दे पाए। तो आप जान लें उनहत्तर हज़ार में भी बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी से यह डिप्लोमा की डिग्री लिए हुए हैं और उन्होंने काउंसलिंग भी कराई थी और ज्वाइनिंग भी लेंगे। लेकिन आज यह न्यूज़ आपको देख के लग जाएगा, जो लोग भी जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी से यह वाला डिप्लोमा किए होंगे उनको इस बात का थोड़ा सा डर तो बैठेगा ही कि कहीं मुझे भी ना रोक लगाई जाए। तो उनके लिए खास खबर है, वो लोग इस आदेश को दिखा सकते हैं। वहीं बात करें एक फर्जी शिक्षक के बारे में, कस्तूरबा गांधी के पाँच साल से फर्जी दस्तावेज लगा करके नौकरी हासिल की थी, पढ़ा रहे थी, लेकिन जब जांच हुआ फरार हो गई। फिर उसके बाद क्या हुआ, वह कोर्ट चली गई और गिरफ्तारी पर रोक लग गया कि अब गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, ऐसे लोगों को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। सोच लीजिए किस लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, जो लोग अच्छे से पढ़ा रहे हैं। वहीं सीटेट 2020 का जो एग्जाम होने वाला था पाँच जुलाई को, उसको पोस्टपोन किया गया था। अभी तक कोई डेट नहीं मिल पाया है, लेकिन सीबीएसई की तरफ से इस पर विचार किया जा रहा है। जल्द ही जैसे ही नीट या जेईई की परीक्षा के लिए घमासान चल रहा है कि इसको पोस्टपोन कराया जाए, तो उससे जैसे ही कुछ न्यूज़ निकलेगा, यानी कि जेईई और नीट की परीक्षा जैसी होंगी, तुरंत ही सीटेट का एग्जाम जो है कराया जाएगा। वहीं काफ़ी दिन से इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्र नेता और छात्रगण अनशन पर बैठे हुए हैं कि जितनी परीक्षाएं हो रही हैं या अंतिम वर्ष की परीक्षाएं हैं, सेमेस्टर परीक्षाएं हैं, सबको रद्द किया जाए, परीक्षाओं को न कराया जाए और उन्हें प्रमोट कर दिया जाए। ऐसे में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। फिर शाम को निजी मुचलके पर छोड़ दिया गया। पुनः छात्र आकर के अनशन पर बैठ गए, कह रहे हैं तब तक जेल जाएंगे, तब तक पकड़े जाएंगे जब तक कि परीक्षा रुक नहीं जाएगी। वहीं बेसिक शिक्षा में सुधार को 8069 करोड़ रुपए की कार्य योजना को मंजूरी मिली है। अब यह पैसे कितना शिक्षा विभाग में लगेगा आपको देखने में पता ही चल जाएगा। जब आप प्राइमरी विद्यालय में पढ़ाने जाएंगे तो विद्यालय का जर्जर अवस्था देख के पता चल जाएगा कि कितने पैसे कहाँ गए। वहीं टीजीटी 2016 की बात करें, आज 2016 से चौथा साल चल रहा है, 2020 चल रहा है। टीजीटी 2016 की वैकेंसी जो थी उसमें जीव विज्ञान यानी कि बायो की जो एग्ज़ाम था बायो का, वह नहीं हो पाया। उसको लेकर के अभ्यर्थी तभी से धरना दे रहे हैं, दिन पर दिन इधर उधर दौड़ रहे हैं, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हो रही है। अभी जल्द ही उन्होंने एक धरना दिया था जिसको लेकर के जो जिम्मेदार लोग थे उन्होंने कहा हम जल्द ही एग्ज़ाम कराएंगे, लेकिन एग्ज़ाम अभी भी नहीं कराया गया है। अभ्यर्थियों ने कहा है कि 31 अगस्त के पहले अगर एग्ज़ाम डेट नहीं आया, जो कि कुछ ही दिन बचा हुआ है, तब हम लोग एक भयंकर आंदोलन करेंगे। फिलहाल करना भी चाहिए। एग्ज़ाम नहीं करा रहे हैं, इधर टीजीटी 2016 वाले ज्वाइनिंग ले रहे हैं, अभी लोग एग्ज़ाम देंगे, साल भर तो ऐसे ही पीछे हो जाएंगे। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।